अब साथ साल हो चुके हैं अगर साथ दिन होते तो मैं कुछ अच्छी बाते कहता जो आपके लिए मरहम और सांत्वना होती पर साथ साल हो गए हैं इसलिए मैं कठोर शब्द कहूँगा ठीक है? शब्द कठोर नहीं है बात ये है कि यही जीवन का तरीका है हम जीवन के तरीके नहीं समझेंगे तो हम अपनी जीने की काबलियत खो देंगे तो आप अच्छे से जानते हैं कि हर दिन बहुत से लोग मरते हैं हमारे सत्संग में बैठे बैठे इन दो घंटों में आपको क्या लगता है कि दुनिया में कितने लोग मर गए होंगे हम लगबग कितने लोग होंगे आप में से जो डॉक्टर या आंतिम संस्कार का प्रबंद करते हैं वो जानते होंगे कितने लोग होंगे मान लेते हैं कुछ हजार लोग ठीक है मैं नहीं जानता ये संख्या इससे बड़ी हो सकती है 24 घंटों में मुझे लगता है कई मिलियन लोग मरते हैं कई मिलियन मरते हैं तो दो घंटों में भी कुछ लाख मरते होंगे और हर इनसान जो मरता है वो किसी का प्रिय होता है हाँ शायद एक, दो, पांच या दस लोग इस समय किसी की मृत्यव पर रो रहे होंगे हाँ या न तो क्या हम ये कहें कि ठीक है उन्हें मरना तो है ही उनको अकेला छोड़ दो नहीं ऐसा नहीं वो कठोड़ता होगी मैं उसकी बात नहीं कर रहा लेकिन फिर भी ये समझना जरूरी है कि जीवन ऐसे ही बना है लेकिन आपने अपने विचार और भावनाओं को अलग तरीके से बनाया है जिनका किसी पड़ाव पर तूटना तय है या तो ये तब तूटेंगे जब आप मरेंगे या जब कोई और मरेगा अगर आप दोनों हमेशा जिन्दा रहें तो हम ये ज़ेल नहीं पाएंगे हाँ क्या आप ऐसे लोगों को ज़ेल सकते हैं जो एक दूसरे से जुड़े हों और जो कभी न मरें क्या आप ये ज़ेल पाएंगे मरना हर हाल में बात बस ये है कि हम चाहते हैं कि हर कोई जीवन का पूरा चक्र जी कर मरे ये हमारी इच्छा है लेकिन जीवन का पूरा चक्र क्या है आज डॉक्टर कह रहे हैं कि अगर आपका जीवन 50 साल का है तो हम उसे 500 साल बना देंगे निश्चित रूप से आपको लेकिन आप 500 साल जीएंगे, क्या आप जानते हैं वो ऐसा बोल रहे हैं, कुछ डॉक्टर ऐसा बोल रहे हैं, अब वो एक्स्ट्रा या अतिरिक लिवर, अतिरिक किड्नी, अतिरिक दिल बना सकते हैं, स्टेम सेल के इस्तिमाल से, और उन्हें आपके लिए तयार रख सकते हैं लेकिन बस यही है, कि हम उसे पूरी तरह से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ऐसा हो सकता है, यह संभव है, कि आपके लिवर में दान्त हों, यह कैसा लगेगा, अगर आपका लिवर आपको ही अंदर से काटने लगे? वाकई, उन्होंने बिलकुल यही कहा, कि आपके लिवर में वाकई दान्त, विक्सित हो सकते हैं, क्यूंकि स्टेम कोशिकाओं में हम ये चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, आपका दिल शायद बन जाए, पर शायद उसमें एक नाक हो, और वो शायद धड़कने के अलाव सांस भी लेना चाहे, फिर आपको सांस लेने के लिए एक छेद खोलना पड़ेगा, इस तरह से मैं कह रहा हूँ हूँ कि आप इसे खीच सकते हैं, लेकिन कोई भी कभी ना मरने की बात नहीं कर रहा, ठीक है, पचास की जगा हमने कहा सौ साल, सौ की जगा हमने कहा एक सौ सा अतिरिक लिवर, अतिरिक किड्नी, अतिरिक दिल के साथ, अगर आप 500 साल भी जियें, तो क्या आप गर्मया के साथ मरेंगे? मैं पूछ रहा हूँ, 500 साल भाद भी वही संघर्श चलते रहेंगे है न, बस समय ज्यादा मिल गया, और राह में कई और संघर्श आएंगे, अंग बदलने के लिए इतनी सर्जिरी होगी, ये एक अच्छा बिजनिस मोडल, लेकिन ये जीने का तरीका नहीं, इसलिए हम च आखरिते क्या है, ये तै करना आपका या मेरा काम नहीं है, है न? वज़े चाहे जो भी हो, जब तक जीवन यहां है, तो हम उसे सुरक्षित और पोशित करने की हर संभव कोशिश करते हैं, लेकिन जिस भी वज़े से, चाहे बीमारी की वज़े से, या कार दुरघटना से, या गोली से, या फांसी के फंदे से, जिस भी वज़े से जीवन शरीर छोड़ कर चला गया, इस से फरक नहीं पड़ता कि वज़े क्या थी, जैसे ही जीवन शरीर को छोड़ता है, आप उस जीवन के फैसले का सम्मान कीजे, कि उसने शरीर को छोड़ने का फैसला किया है, ह किसी को अपना घर छोड़ना पड़ा, वो उसके बारे में साथ साल तक रो रहे हैं, किसी ने लाखों डॉलर खो दिये, वो चौदान साल तक उसे लेकर रो रहे हैं, हाँ या ना? हाँ या ना? तो सवाल आपके भाई के बारे में नहीं है, सवाल दूसरे जीवन के बारे में नहीं है आप जीवन के लिए बिलकुल नहीं रो रहे हैं आप इसलिए रो रहे हैं क्योंकि जो आपका था वो अब नहीं रहा तो मैं इनहीं यही बता रहा था कि बच्चा अभी बस चार साल का है तो पहली चीज है उसे अपना न मानना, क्योंकि वो आपका है ही नहीं, वो कभी आपका नहीं था, ये आप ही हैं, जो दावा कर रहे हैं कि ये मेरा भाई है, ये मेरा बेटा है, वो मेरा ये है, एक रिष्टे के रूप में आप कह सकते हैं कि ये मेरा कुछ है, लेकिन आपको सद्गुरू इतने कटोर कैसे हो सकते हैं ये मेरी बात नहीं है स्रिष्टी का यही तरीका है या तो आप इसे देखते हैं और इसके तालमेल में आकर जीवन को सबसे उंचे शिखर तक ले जाते हैं या आप इसे नहीं देखते हैं और हर चीज का रोना रोते हैं तो ये सबसे जरूरी चीज है जो आप बच्पन में करते हैं भारत में सिर्फ एक ही वजह थी आज इसके अलग-अलग कारण हैं पर पहले वो सिर्फ एक ही वजह से बेटा चाहते थे कि आपके बढ़ापे में वो आपको याद दिलाएगा आपके आध्यात्मिक जिम्मेदारी के बारे में वो आपको आपकी मुक्ती के बारे में याद दिलाएगा और अगर आपको जीवन में समझ नहीं आता तो वो आपके मरने के बाद भी उसका इंतजाम करेगा सिर्फ इसी एक वज़े से सभी लोग बच्चे चाहते थे तो मैं कह रहा हूँ कि ये आपकी बुन्यादी जिम्मेदारी है कि जिसने आपको पैदा किया और जीवन दिया उन्हें जीवन की प्रकृती के बारे में याद दिलाएं और बताएं कि सबसे जरूरी चीज क्या है आप उनके जीवन की सबसे जरूरी चीज नहीं है उन्हें अपनी परम प्रकृती तक पहुचना होगा यही सबसे जरूरी है